हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है Sunita raj सिंपल recipe में। तो आज हम बनाएँगे आलू और बेसन के एकदम चटपटा नाश्ता। तो चलिए बनाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Aloo Besan का नाश्ता बनाने के लिए हम ले लिए तीन आलू। तो इसको हम बॉयल करके ठंडा कर लिए हैं। तब इसको हम ग्रेट करते हैं। तो इसको हम मैश नहीं करेंगे, इसको हम ग्रेट करके बनाएँगे। तो बहुत ही बढ़िया बनेगा हमारा ये नाश्ता। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं आएगा। तो देखिए एक एक करके हम सारे आलू को ग्रेट कर लिए। देखिए, अब इसको हम, देखिए दोस्तों, बिल्कुल भी इसमें गुठली नहीं आई है। अब इसको हम साइड में रखते हैं, तब तक हम घोल तैयार करते हैं। तो यहाँ एक बॉल ले लिए हैं। अब उसमें हम डालते हैं हाफ कटोरी बेसन और दो से तीन कटी हुई बारीक हरी मिर्ची और एक चम्मच लाल मिर्च, हाफ चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को हम क्रश करके डालेंगे और एक चम्मच हम जीरा को भून कर ले लिए हैं, तो इसको भी हम क्रश करके डालेंगे। दोस्तों, जीरा भून के डालने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और इसमें हम डालेंगे Kasuri methi, हाफ चम्मच से थोड़ा सा कम, और हाफ चम्मच Chaat masala, हाफ चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें। अब इसको हम मिक्स करेंगे। दोस्तों, अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो दोस्तों, पानी हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, एक ही बार में नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होगा कि हमारे बेसन में लम्स आ जाएँगे तो फिर हमारा घोल अच्छी तरीके से नहीं बनेगा। इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसको हम पतला घोल बनाएँगे। दोस्तों, इसमें हम दो कटोरी पानी डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके का घोल हमको चाहिए। ये देखिए, इस कटोरी से हम दो कटोरी पानी डाले हैं। तो ऐसे ही हमको पतला घोल तैयार करना है। तब इधर हम कढ़ाई चढ़ा रखे हैं, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल को थोड़ा सा ऐसे घुमा के फैला लेंगे। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और पाँच से छः कड़ी पत्ता। अब इसको हम थोड़ा सा हल्का फ्राई होने तक देखेंगे। फिर हम गैस बंद करके और जो घोल तैयार किए उसको डालेंगे। दोस्तों, हम गैस चालू में डालेंगे तो क्या होगा कि हमारा डालते समय ही एकदम से नीचे बेसन चिपक जाएगा, तो इसलिए हम गैस को बंद कर लिए थे। अब गैस चला लिए हैं। अब इसको हम हाई फ्लेम पे पकाएंगे। तो दोस्तों, हम छोड़ेंगे नहीं, इसको चलाते रहेंगे जब तक एकदम से गाढ़ा ना हो जाए हमारा घोल। तो देखिए, घोल गाढ़ा हो गया है। इसमें हम डाल देते हैं आलू और दो से तीन चम्मच कटी हुई बारीक धनिया। इसको हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे।
ये देखिए तो अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। ये घोल भी गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, अब इसको हम उतार लेते हैं नीचे। और इधर एक हम थाली ले रखे हैं, उसमें हम तेल लगा लिए पहले से। दोस्तों, थाली के जगह आप चाहें तो कोई ट्रे हो, बड़ा उसमें भी आप लेके इसको जमा सकते हैं। तो अच्छी तरीके से उसमें तेल लगा होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि ये हमारा जो, ये जो बेसन आलू का हम घोल डालेंगे, ये जो उसमें अच्छी तरीके से लगेगा नहीं तेल अगर तो चिपक जाएगा, फिर हमारा नाश्ता बढ़िया नहीं बनेगा। तो देखिए एक चम्मच के सहारे हम इस तरीके से फैला लेंगे। दोस्तों अभी ये हमारा जो घोल है अभी गर्म है, इसलिए हम इसमें हाथ नहीं लगा सकते हैं। तो हाथ के सहारे हम इसको पकड़ के इसे थाली फैला लिए हैं चम्मच के सहारे। तो दोस्तों इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए पंखा के नीचे रख देंगे ठंडा होने के लिए। आप चाहे तो इसको फ्रिज में भी 15 से 20 मिनट ठंडा कर सकते हैं। तो देखिए ठंडा हो गया है, तब इसको हम कट कर लेते हैं। तो इसका दोस्तों आप कोई भी शेप दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। तब इसको हम कट कर लेते हैं। तो इसका साइड साइड का हम हटा लेंगे, उसको बाद में तलेंगे। और इसके बीच का हम देखिए आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का हम, ये देखिए इस तरीके का नाश्ता तैयार करेंगे। और इसको हम फिर से काट लेते हैं ऐसे ही। ये देखिए बहुत ही आसानी से कट जाएगा दोस्तों, जितना ठंडा रहेगा उतना अच्छा कटेगा। तो ये देखिए इस तरीके का हम काट लिए हैं। अब इधर चलते हैं हम तलने के लिए। तो इधर हम तेल चढ़ा रखे हैं, अब चेक करते हैं तेल गरम हुआ है कि नहीं। तो देखिए तेल गरम हो गया है। तब इसमें हम एक एक करके नाश्ता डाल देंगे इसमें जो आलू बेसन का, और इसको हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे। दोस्तों इसको हम मीडियम या लो नहीं करेंगे, इसका फ्लेम गैस का हम हाई रखेंगे, नहीं तो क्या होगा कि डालते समय ही हमारा जो ये नाश्ता है चिपक जाएगा नीचे और पूरे तेल में बिखर जाएगा, हमारा तेल भी ख़राब हो जाएगा। इसलिए हम इसको जब भी डालेंगे हाई फ्लेम पे डालेंगे और अच्छी तरीके से तेल गर्म होना चाहिए। तो ये देखिए कितना अच्छा बन गया दोस्तों, एकदम क्रंची बना है। ये देखिए ऊपर से देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। देखिए कितना बढ़िया कलर इसमें आया है। तो दोस्तों इस तरीके से एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको। अब जो बचा हुआ हमारा नाश्ता है उसको भी हम इसमें डाल के तल लेते हैं। दोस्तों ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी लगता है इसको बनाने में, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है दोस्तों। तो इसको आप नाश्ते में बनाइए या बच्चे लोग के टिफ़िन में भी आप दे सकते हैं, तो बच्चे बहुत प्यार से खाएंगे, बहुत अच्छा लगता है, बच्चे इसको बहुत पसंद करते हैं। तो देखिए हम इसको निकाल लेते हैं।
निकाल के ये देखिए जो हम साइड के निकाल रखे थे काट के, वो भी इसमें डाल के तल लिए हैं। अब चलिए हम इसको सर्व करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम लिए हैं टमाटो सॉस, इसके साथ ही इसको सर्व करते हैं। तो आप चाहे तो चटनी, हरी चटनी, लाल चटनी या चाय के साथ जो आपको पसंद है उसके साथ आप खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। देखिए कितना अच्छा बना है, ऊपर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो दोस्तों आज की हमारी ये बेसन आलू के नाश्ता आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है आज का नाश्ता। दोस्तों अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरीके का आलू बेसन का नाश्ता एक बार ज़रूर बनाएं और अपने फैमिली के साथ एंजॉय करें। Thank you, bye.